Hello everyone, welcome to this channel. I am Geetika Khurana और आज मैं golgappe बनाने जा रही हूँ, सूजी के golgappe, जिसको बनाना बहुत ही इजी है। तो आप जैसे कि देख रहे हो वीडियो में, बहुत ही अच्छे और बहुत जल्दी भी बन जाते हैं golgappe. तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने ना एक कप सूजी ले लिया है, तो आप कोई भी छोटी सी कटोरी ले लीजिए, जो भी आप लेना चाहें। बाकी बहुत ज़्यादा सूजी मत लीजिएगा, क्योंकि इतनी सी सूजी के भी ना बहुत सारे golgappe बन जाएंगे। तो इसमें मैंने तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है और रिफाइंड ऑयल को मैंने कुछ गर्म नहीं किया है, जो भी नॉर्मल होता है आप बस वैसे ही डाल लीजिए। और फिर रिफाइंड डालने के बाद ना इसको ना बहुत अच्छे से ना मिक्स कर देना सूजी के साथ। चाहे तो आप अपने दोनों हाथों का यूज़ करके मिक्स कर लो, पर बहुत इस तरीके से मिक्स करना कि सारी सूजी में ना रिफाइंड ऑयल लग जाए। बहुत अच्छे से मिक्स करना और इतनी सी सूजी के भी ना बहुत सारे golgappe बन जाएंगे। तो जब ये रिफाइंड और ये सूजी ये आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए ना, तो बिल्कुल जो गर्म पानी होता है ना एकदम उबाल कर वो पानी लेना है और थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, क्योंकि एकदम से ज़्यादा ऐड कर दोगे तो आपसे फिर गूंदा ही नहीं जाएगा, हाथ नहीं लगाया जाएगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी लो, बिल्कुल गर्म पानी। और जैसे आटा नॉर्मली हम गूंदते हैं ना, बस वैसा गूंद लेना है, लेकिन इसको सॉफ्ट गूंदना है और कम से कम पंद्रह बीस मिनट, अगर आप पच्चीस मिनट भी कर लोगे, अच्छे से इसको करना जब तक ये ना सॉफ्ट ना हो जाए। तो मैंने ना इसको कम से कम बीस मिनट तो मैंने किया ही है। इस तरीके से सॉफ्ट हो गया और मैंने टाइट भी रखा है, इसको लूज नहीं रखना ज़्यादा, नहीं तो golgappe नहीं बनेंगे आपके, फूलेंगे नहीं। तो एकदम टाइट आटा और सॉफ्ट आटा गूंदना है। तो जब ये हो जाए ना तो आप इसको ना इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लो। तो एकदम से सबके तो golgappe बनेंगे नहीं, तो बाकी के आटे को ना मैं गीले कपड़े से ना ढक के रख दूंगी और जो बाकी का आधा आटा है ना उसके मैं उसको मैं इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करूंगी और इसको ना छोटी छोटी सी मैं गोलियां तैयार कर लूंगी। जितना golgappe का साइज होता है ना तो उसी अकॉर्डिंग ना आप छोटी छोटी सी गोलियां तैयार कर लो। तो ये काम करने में आपको कितनी देर लगेगी, देखो आधे घंटे में मैं लगाती हूँ कि आपका आटा ये सब काम हो गया। अब golgappe बनने बस बहुत जल्दी बनेंगे, आपको आटे को रखना नहीं है। आप फिर सीधा ऑयल को गर्म करो और जब आप वेलने लगो ना तो आप सिर्फ एक ही बार ही वेलना, ऐसे बार बार उठा के करोगे ना तो फिर वो फूलेंगे नहीं। तो इसीलिए एक ही बार इसको वेला और डायरेक्ट गर्म ऑयल में डाल दिया। और ऑयल को बहुत गर्म रखना है, क्योंकि अगर ये गर्म नहीं होगा ना ये तब भी, भी नहीं फूलेंगे। तो आपको कुछ करछी भी नहीं इसमें लगानी, कुछ नहीं करना, ये अपने आप ही फूलते रहेंगे। इस तरीके से देखो, साथ के साथ आप वेलते रहो और साथ के साथ आप इसको कढ़ाई में डालते रहो, ये अपने आप फूलते रहेंगे। अगर आपको थोड़ा सा साइज़ बड़ा चाहिए तो आप थोड़ी सी मोटी मोटी थोड़ी सी बड़ी गोली बना लो, अदरवाइज इतने ही golgappe होते हैं। मैं तो इतने ही मेरे मुंह में आते हैं तो मैंने उतने ही उसी अकॉर्डिंग बनाए। तो बाकी के जो है ना वो भी देखो, साथ के साथ आप वेलते रहोगे ना और साथ के साथ कढ़ाई में डालते रहो, अपने आप ही फूलते रहेंगे, अपने आप ही बनते रहेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना। और आधे घंटे में ना आप पता नहीं आप कितने सारे golgappe बना लोगे।
देख रहे हो ना आप। और बहुत टेस्टी भी बनते हैं घर में और बहुत इजी भी और बहुत सस्ते भी पड़ते हैं। आपकी थोड़ी सी सूजी के ही बहुत सारे golgappe बन गए हैं। ये देखो कितने सारे golgappe बना लिए मैंने। सिर्फ वो एक छोटा सा कप लिया था, आधा कप लिया था, हाफ कप सूजी का, और उसी से ही मैंने इतने सारे golgappe बना लिए। तो ये थोड़ा सा मुझसे टूट गया था, तो मैं इसको आपको पूरा तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखो, ये पूरा, ये नहीं है कि ये सॉफ्ट है, ये एकदम जैसे पापड़ी होती है ना, वैसे ही पूरा एकदम परफेक्ट गोलगप्पा बना है। तो उसको थोड़ी देर के लिए आप रख दो कि ये ठंडा हो जाए, ये सब ठंडे हो जाए, फिर अपना सर्व करो और खा लो। अगर आपको golgappe के पानी की वीडियो भी चाहिए ना, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, मैं उसकी नेक्स्ट वीडियो मैं इसी पर लेकर आऊँगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको प्लीज़ लाइक भी करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और सबके साथ शेयर भी करना।